Hi guys welcome to my channel once again so friends Chinese market में ओप्पो कंपनी ने अपने नए स्मार्टफोन OPPO K11 को लॉन्च कर दिया है, जो कि ओप्पो कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा मिड रेंज 5G smartphone है। इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिलते हैं और इसका लुक और इसका डिज़ाइन भी बढ़िया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्टफोन की unboxing and hands on review करने वाले हैं। यह एक चाइनीज़ वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारे पास OPPO K11 smartphone. अगर इस स्मार्टफोन के लुक और इसके डिज़ाइन के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का लुक और इसका design one plus Nord three smartphone के जैसा है और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको फीचर्स भी उसी स्मार्टफोन के जैसे देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के लुक और इसके डिज़ाइन के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाते हैं और इस स्मार्टफोन के कैमरा के नीचे ही आपको OPPO K11 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यह स्मार्टफोन बिल्कुल फ्लैट डिज़ाइन के साथ आता है। इसके अंदर आपको सेंटर पंचुल कटआउट वाली फ्लैट डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। अगर इस स्मार्टफोन के साइड में देखा जाए तो दोस्तों इसके अंदर आपको राइट साइड में दो वॉल्यूम रॉकर और एक पावर बटन देखने को मिलता है, जबकि इसके लेफ़्ट साइड में आपको ऊपर की साइड एक अलर्ट स्लाइडर भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल लुक और डिज़ाइन के मामले में स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है। इसका लुक और इसका डिज़ाइन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। बाकी दोस्तों अगर स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको अभी की बार कंपनी ने 6.7 इंच की full H D one point K OLED display provide कराई है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के सपोर्ट के साथ आती है और इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है। इसके अंदर आपको कंपनी ने फुल साइज़ की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराई है और स्मार्टफोन के अंदर आपको फ्लैट डिज़ाइन देखने को मिलता है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर मिलते हैं, जिसमें आपको पचास मेगापिक्सल, आठ मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का रियर कैमरा और सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों कैमरा के मामले में यह स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है। इसके अंदर आपको इसका मेन कैमरा सोनी के I M X eight nine zero का दिया है, जिससे आप बढ़िया पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर सकते हैं और वीडियो आदि को शूट कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको ओ I S का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। इसके साथ ही स्मार्टफोन के अंदर आपको सेल्फी कैमरा भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, जिससे आप इससे सेल्फी ले सकते हैं और वीडियो कॉलिंग आदि कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, हम आपको इस स्मार्टफोन के कुछ कैमरा सैंपल दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं कि इस स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छी डिटेल नज़र आती है और इसके साथ ही इस स्मार्टफोन के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छे कलर पिक्सल्स भी देखने को मिलते हैं। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको नाइट और डे दोनों ही मोड में काफ़ी अच्छी पिक्चर्स क्वालिटी का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। तो दोस्तों ओवरऑल कैमरा के मामले में स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया होने वाला है। इसके अंदर आपको कंपनी ने कैमरा सेंसर बढ़िया दिए हैं। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के साथ उतारा है, जिसके साथ आपको दो सौ जी और पाँच सौ बारह जी बी इंटरनल स्टोरेज वाले वेरिएंट देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने मार्केट में दो अलग अलग वेरिएंट में उतारा है। अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के सबसे खास फीचर इसके प्रोसेसर के बारे में, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको अभी की बार कंपनी ने ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन 782 का चिपसेट दिया है और यह स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको अभी की बार कंपनी ने स्नैपड्रैगन का एक बढ़िया और अच्छा लेटेस्ट पावरफुल 5G चिपसेट दिया है, जिससे दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको काफी बढ़िया गेमिंग एक्सपीरियंस देने वाला है। अगर आप पबजी और बीजीएमआई जैसी गेमों के शौकीन हैं तो दोस्तों आप इस स्मार्टफोन को खरीद सकते हैं। यह स्मार्टफोन आपको बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस देने वाला है, क्योंकि इसके अंदर आपको सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड एक बढ़िया चिपसेट देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको अभी की बार कंपनी ने 100 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एमएच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराई है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी भी पावरफुल देखने को मिलती है और स्मार्टफोन के अंदर आपको फास्ट चार्जर भी अब की बार 100 वाट का देखने को मिल जाता है, जिससे दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफी बढ़िया और अच्छा लॉन्ग पावर बैकअप देने वाला है। तो दोस्तों अगर ओवरऑल देखा जाए तो इसके अंदर आपको काफी बढ़िया फीचर्स मिलते हैं और स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी बढ़िया है। अगर स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को चाइनीज मार्केट में ओप्पो कंपनी ने इंडियन करेंसी के हिसाब से लगभग बाईस हजार रुपए में उतारा है, जिसमें आपको इसका आठ जीबी रैम वाला वेरिएंट मिलता है। अगर स्मार्टफोन को कंपनी इतने ही प्राइस में इंडियन मार्केट में लॉन्च करती है तो दोस्तों यह स्मार्टफोन Xiaomi, Vivo और Realme जैसी कंपनियों को कड़ी टक्कर देने वाला है। तो दोस्तों आपको यह स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।